नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ class 12th के HISTORY सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए। और दोस्तों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 11 विद्रोह और राज पर बेस्ड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। दोस्तों, जैसा कि आपका टर्म सेकंड का जो एग्ज़ाम पेपर होने वाला है, बोर्ड एग्ज़ाम होने वाला है, वो descriptive होने वाला है, जिसके अंदर शॉर्ट से लेकर के लॉन्ग और वेरी लॉन्ग क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। तो उसी पैटर्न को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो में मैंने इन क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, 1857 के विद्रोह की शुरुआत कब और कहां से हुई थी? तो 1857 के विद्रोह की शुरुआत 10 मई 1857 की दोपहर के बाद मेरठ से हुई थी और इसको भारत के पहले स्वतंत्रता संग्राम के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरठ के बाद विद्रोही कहाँ गए थे? तो विद्रोही 11 मई 1857 को तड़के यानी कि सुबह सवेरे लाल किले दिल्ली अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह के पास गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्रोहियों ने अपनी कार्यवाही किस विशेष संकेत के साथ शुरू की थी? तो सिपाहियों ने किसी न किसी विशेष संकेत के साथ अपनी कार्यवाही शुरू की थी। समय के, आ, शाम के समय तोप का गोला दागा गया था, तो कहीं पर बिजुल, आ, बिगुल बजाकर विद्रोह का संकेत दिया गया था। नेक्स्ट है, लखनऊ, कानपुर और बरेली जैसे बड़े शहरों में साहूकार और अमीर भी विद्रोहियों के गुस्से का शिकार क्यों बने? तो इसका आंसर होगा क्योंकि किसान इन लोगों को अंग्रेजों का पिट्ठू मानते थे और ये लोग किसानों का शोषण करते थे। नेक्स्ट होगा क्वेश्चन आपका, मई जून 1857 में अंग्रेजों के पास विद्रोहियों की कार्यवाही का कोई जवाब क्यों नहीं था? इसी क्वेश्चन को दूसरे तरीके से पूछा जा सकता है कि ब्रिटिश शासन ताश के किले की तरह बिखर गया, इस कथन को स्पष्ट कीजिए। तो इसमें हम लिखेंगे क्योंकि 1857 के विद्रोह ने जल्दी ही एक चौतरफा विद्रोह का रूप ले लिया था। दूसरा, शासन की सत्ता और नियम की सरेआम अवहेलना होने लगी थी। मई और जून के महीने में अंग्रेजों के पास विद्रोहियों की कार्यवाही का कोई जवाब नहीं था। अंग्रेज अपनी जिंदगी और घर-बार बचाने में फंसे हुए थे। एक अंग्रेज अफसर ने लिखा, ब्रिटिश शासन ताश के किले की तरह बिखर गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रेजिडेंट कौन थे?
तो रेजिडेंट गवर्नर जनरल के प्रतिनिधि को कहा जाता था और उसे ऐसे राज्य में तैनात किया जाता था जो अंग्रेजों के प्रत्यक्ष शासन के अंतर्गत नहीं आता था। नेक्स्ट है, सहायक संधि कब और किसके द्वारा तैयार की गई योजना थी? तो सहायक संधि को तैयार किया था लॉर्ड वेलेजी ने सत्रह सौ अठानवे ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्रोह के दौरान अवध मिलिट्री पुलिस का प्रमुख कौन था? तो वो प्रमुख थे कैप्टन हियरसे। इनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी भारतीय सिपाहियों पर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के प्रारंभ में उत्तर भारत में कौन सी अफवाह फैली हुई थी? तो एनफील्ड राइफल्स के कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी का लेप लगाया गया था। ये अफवाह उन दिनों जोर पर थी। अंग्रेजों ने बाजार में मिलने वाले आटे में गाय और सुअर की हड्डियों का चूरा मिलवा दिया है, दूसरी ये अफवाह थी। नेक्स्ट है, अवध पर सहायक संधि कब थोपी गई थी? तो 1801 में सहायक संधि अवध पर थोपी गई थी और इस संधि की शर्त ये थी कि नवाब अपनी सेना को खत्म कर दे, रियासत में अंग्रेज टुकड़ियों को तैनाती की इजाज़त दे दे और दरबार में मौजूद ब्रिटिश रेजिडेंट की सहायता पर काम करे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवध को बंगाल आर्मी की पौधशाला क्यों कहा जाता था? पौधशाला समझते हो ना, मतलब कि जहां से वो अपनी आर्मी में मौजूद सिपाहियों को तैयार करते हैं। इसी चीज को यहाँ पर पौधशाला की संज्ञा दी गई है। तो इसका आंसर होगा, बंगाल आर्मी के सिपाहियों में बहुत सारे अवध और पूर्वी उत्तर प्रदेश के गांव से भर्ती होकर आए थे। उनमें से बहुत सारे ब्राह्मण थे या तो फिर ऊंची जाति के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख कारण क्या थे? तो सबसे पहले आ जाएगा यहाँ पर राजनीतिक कारण। और क्या राजनीतिक कारण थे? अंग्रेजों द्वारा कई राज्यों के राज्य हड़प लिए गए। लॉर्ड वेलेजी और लॉर्ड डलहौजी ने विस्तारवादी नीतियों के अंतर्गत भारतीय शासकों के राज्य छीन लिए। अंग्रेजी सरकार ने निसंतान शासकों के द्वारा बच्चे गोद ले जाने वाली परंपरा को भी अवैध घोषित कर दिया और उस पर कब्जा कर लिया। अंग्रेजों का अत्याचार जनता पर काफी बढ़ गया था। दूसरा है धार्मिक कारण।
ईसाई मिशनरियों ने भारत के धार्मिक भारत में ईसाई धर्म प्रसार हेतु लालच देकर लोगों का धर्म परिवर्तन किया। ईसाई धर्म स्वीकार करने वालों को नौकरियाँ दी गईं। एक कानून यह भी बना दिया गया कि ईसाई धर्म स्वीकार करने वालों को पैतृक संपत्ति में भी हिस्सा दिलवा दिया जाएगा। यह हिंदू धर्म और कानून पर खुला प्रहार था। अंग्रेज सरकार ने भारतीय सैनिकों को गाय और सुअर की चर्बी चढ़े कारतूस दिए जिन्हें मुंह से काटना पड़ता था। इससे सैनिकों की धार्मिक भावनाओं को चोट पहुंची। तीसरा कारण होगा सामाजिक कारण। सामाजिक कारण में देख लेते हैं, अंग्रेजों ने बाल विवाह, सती प्रथा तथा प्रदा प्रथा पर रोक लगा दी। किस पर? बाल विवाह, सती प्रथा और प्रदा प्रथा। विधवा विवाह शुरू विधवा विवाह शुरू करा दिए, जिससे हिंदुओं मुसलमानों की सामाजिक मान्यताओं पर चोट पहुंची। उनके मन में विद्रोह की भावना पनपने लगी। पाश्चात्य शिक्षा के आने से भारतीयों की रुचि परंपरागत शिक्षा प्रणाली से हटने लगी। अंग्रेज अधिकारी भारतीयों के प्रति तिरस्कारपूर्ण दृष्टिकोण रखते थे और उनसे अपमानजनक व्यवहार करते थे। चौथा कारण है आर्थिक कारण। अंग्रेजों ने जागीरदारों की जागीर छीन ली, जमींदारों की जमीनों को नीलाम करवा दिया, भू राजस्व को बढ़ा दिया। अंग्रेजों ने अपने यहाँ बने माल की खपत हेतु भारत पर कब्जा किया था। उससे उनका व्यापार तो फल फूल रहा था, लेकिन भारतीय उद्योग धंधों को चौपट कर दिया था। शिक्षित भारतीयों को अंग्रेजों के समान उच्च पद तथा सम्मान नहीं दिया जाता था। भारत के आर्थिक शोषण ने समाज के सभी वर्गों को प्रभावित किया तथा उनमें असंतोष की भावना को भर दिया। पांचवा कारण है सैनिक कारण। सेना में अंग्रेज सैनिकों तथा भारतीय सैनिकों के बीच भेदभाव किया जाता था। भारतीय सैनिकों को निम्न पद दिए जाते थे। भारतीय सैनिकों को अंग्रेजों की अपेक्षा कम वेतन दिया जाता था और उन्हें जानबूझकर चर्बी लगे कारतूस प्रयोग हेतु दिए जाते थे। छठा कारण हो जाएगा तत्कालीन कारण। और तत्कालीन कारण कौन से हैं? सैनिकों के बीच यह अफवाह फैल गई थी कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी मिली हुई है, जिससे हिंदू और मुस्लिम सैनिकों में भयंकर रोष उत्पन्न हुआ। भारतीयों को यह लगा कि अंग्रेज उनका धर्म भ्रष्ट करके उनको ईसाई बनाना चाहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के प्रमुख कारण बताइए। तो सबसे पहला आ जाएगा योग्य नेतृत्व का अभाव। विद्रोह की असफलता का प्रमुख कारण योग्य नेतृत्व का ना होना था। विद्रोही नेता एकजुट व संगठित होकर विद्रोही का नेतृत्व नहीं कर सके। तीसरा, विद्रोह के प्रमुख नेता अपनी अपनी इच्छा अनुसार एवं अपने अपने राज्यों की रक्षा करने में व्यस्त थे। दूसरा कारण हो जाएगा विद्रोह का सीमित जगह पर होना। तो विद्रोह के स्थानीय एवं सीमित स्वरूप ने भी इसकी असफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यह विद्रोह उत्तरी एवं मध्य भारत के कुछ हिस्सों तक ही सीमित रह गया था। इस क्रांति का असर दिल्ली, मेरठ, कानपुर, झांसी, ग्वालियर, बिहार आदि स्थानों पर अधिक दिखा। देश के एक बहुत बड़े भाग बंगाल, पंजाब, कश्मीर, उड़ीसा और दक्षिण भारत तक तो यह क्रांति फैल ही नहीं पाई। अंग्रेजों ने सीमित क्षेत्र होने के कारण इस विद्रोह को कुचल दिया। तीसरा होगा भारतीय राजा और सामंत की गद्दारी। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कई भारतीय राजाओं और सामंतों ने अंग्रेजों का साथ दिया। यह सामंत कंपनी के प्रति अधिक वफादार थे। चौथा हो जाएगा विद्रोहियों के पास सीमित साधन। अंग्रेजों की तुलना में विद्रोहियों के पास साधन कम थे। उनके पास धन, जन, शस्त्र तीनों चीजों का अभाव था। विद्रोह में जितने भी राजा और जमींदारों ने भाग लिया वो छोटे सामंत थे, जिनकी शक्ति और साधन पहले से ही अंग्रेजों ने सीमित कर दिए थे। पांचवा कारण होगा मजबूत संगठन का अभाव। तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह बिना किसी पूर्व निश्चित योजना के ही शुरू हो गया था। क्रांति के कुछ प्रमुख नेता घूम घूम कर जनता को अपने साथ कर रहे थे, लेकिन फिर भी उनके पास कोई भी ठोस संगठन नहीं था। छठा हो जाएगा सबके उद्देश्य अलग होना। क्रांतिकारियों का कोई निश्चित उद्देश्य नहीं था। विद्रोह में भाग लेने वाले सभी लोगों के वर्ग भी अलग थे और उन सब के स्वार्थ भी अलग थे। उनके सामने यह निश्चित नहीं था कि क्रांति की सफलता के बाद वो करेंगे क्या। सैनिकों का भी कोई निश्चित उद्देश्य नहीं था। सातवां कारण था जन समर्थन का अभाव। ये भी एक प्रमुख कारण था। भारतीय समाज का उच्च एवं मध्यम शिक्षित वर्ग तथा धनी तबके के लोग इससे अलग रहे। व्यापारी विद्रोहियों के खिलाफ थे। बहुत से सामंत अपनी जिम्मेदारी, अपनी जमींदारी पर अधिकार करने के पश्चात क्रांति से अलग हो गए। इस तरह विद्रोहियों को व्यापक जन समर्थन प्राप्त नहीं हो सका।
आठवां कारण हो जाएगा हमारा अंग्रेजों की अनुकूल परिस्थिति तथा सैन्य संचालन। तो जिस समय अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ उस समय अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियां अंग्रेजों के अनुकूल थी। विद्रोहियों को सहायता देने वाला कोई विदेशी शासक भी नहीं था। ऐसी स्थिति में अंग्रेज आसानी से विद्रोहियों पर काबू पा सके। अंग्रेजों के सेनापति भी सैन्य संचालन में कुशल थे और उनके पास आधुनिक हथियार थे। इस प्रकार अंग्रेजों ने विद्रोह को कुचल दिया। नाइन आ जाएगा राष्ट्रता की भावना का अभाव। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय तक भारत में राष्ट्रीयता की भावना का विकास नहीं हो पाया था। अंग्रेजी शासन के विरुद्ध असंतोष जरूर था, लेकिन यह असंतोष एक व्यापक राष्ट्रीय स्वरूप प्राप्त नहीं कर सका था। ये थे प्रमुख कारण अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो दमन हुआ उसके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विद्रोही क्या चाहते थे? विभिन्न सामाजिक समूहों की दृष्टि में कितना फर्क था? तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक ऐसा विद्रोह था जिसने अंग्रेजों की नींव को हिला कर रख दिया था। यह विद्रोह सैनिक विद्रोह से शुरू हुआ था, लेकिन धीरे-धीरे राष्ट्रीय विद्रोह बन गया। समाज के अन्य वर्ग के लोग भी इसमें शामिल होने लग गए थे। विद्रोही जानते थे कि समाज का प्रत्येक वर्ग किसी न किसी रूप से अंग्रेजों के शोषण का सामना कर रहा है, इसीलिए उन्होंने एकता और समन्वय की भावना उत्पन्न करने का प्रयास किया। इसमें अलग-अलग वर्ग के लोग शामिल थे, इसलिए उनका स्वार्थ भी अलग-अलग था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, विभिन्न सामाजिक समूहों की दृष्टि में कितना फर्क था? तो पहला कारण शासक वर्ग। इस विद्रोह में सैनिकों के आह्वान पर बहादुर शाह जफर, नाना साहब, कुंवर सिंह और लक्ष्मीबाई आदि शामिल हुए। शासकों ने अपना नेतृत्व प्रदान किया, लेकिन इनके विद्रोह में शामिल होने का उद्देश्य खोई हुई सत्ता को वापस पाना था। दूसरा, जमींदार और तालुकदार वर्ग। अंग्रेजी सरकार ने तालुकदार वर्ग के भूभाग तथा संपदा को छीन लिया था तथा जमींदार ने जमीनों को नीलाम कर दिया था, इसलिए वह अंग्रेजी राज को समाप्त करके अपनी संपदा को दोबारा पाना चाहते थे। तीसरा है किसान वर्ग। किसान अंग्रेजों के शोषण का शिकार हो रहे थे। उन्हें उनकी जमीनों से बेदखल किया जा रहा था, उनसे अधिक कर लिया जा रहा था, उनकी फसलों के उचित मूल्य नहीं मिल रहे थे। किसान साहूकारों तथा ऋणदाताओं के चंगुल में फंस जा रहे थे। चौथा, व्यापारी वर्ग।
इसकी एक अलग कहानी थी। अंग्रेजी सरकार ने कीमती उद्योग को अपने हाथ में ले रखा था, जिसके कारण व्यापारियों को छोटे मोटे व्यापार करने पड़ते थे। भारतीय उद्योग में नष्ट हो रहे थे, इसलिए व्यापारी भी अंग्रेजों का विरोध कर रहे थे, क्योंकि वो भी उनकी नीतियों से असंतुष्ट थे। पांचवा है धार्मिक नेता, जिसके अंदर आ गए हमारे पंडित और मौलवी। पंडित और मौलवी भारत में ईसाई धर्म फैलाने के विरुद्ध थे। वे मानते थे कि अंग्रेज भारतीय संस्कृति और सभ्यता को खत्म करके पश्चिमी सभ्यता का प्रचार कर रहे हैं और यहाँ के लोगों का धर्म परिवर्तन करा रहे हैं। तो ये सभी लोग शामिल थे जिनकी इच्छाएं अलग-अलग थीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन में विद्रोहियों द्वारा जारी की गई घोषणाओं में मुगल साम्राज्य के तहत विभिन्न समुदायों के बीच में सह अस्तित्व के मूल्यों को महत्व दिया जाता था, स्पष्ट कीजिए। इसी क्वेश्चन को इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि अठारह सौ सत्तावन में विद्रोहियों द्वारा जारी की गई घोषणाओं के माध्यम से समाज के सभी वर्गों की एकता प्राप्ति का अनुमान कैसे लगाया था, स्पष्ट कीजिए। तो इसका आंसर होगा फ्रेंड्स, अठारह सौ सत्तावन में विद्रोहियों द्वारा जारी की गई घोषणाओं में जाति और धर्म के भेद किए बिना समाज के सभी वर्गों का आवाहन किया जाता था। बहुत सारी घोषणाएं मुस्लिम राजकुमारों या नवाबों की तरफ से या उनके नाम से जारी की गई थीं, परंतु उनमें भी हिंदुओं की भावनाओं का ख्याल रखा जाता था। इस विद्रोह को ऐसा युद्ध बताया गया जिसमें हिंदू और मुसलमानों दोनों का लाभ और हानि लगभग बराबर था। इश्तहारों में अंग्रेजों से पहले के हिंदू मुस्लिम अतीत की ओर संकेत किया जाता था और मुगल साम्राज्य के तहत विभिन्न समुदायों के सह अस्तित्व का गुणगान किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अंग्रेजों ने विद्रोह को कुचलने के लिए क्या कदम उठाए या फिर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का दमन किस प्रकार किया गया? तो सबसे पहले विद्रोह को दबाने के लिए ब्रिटेन से बहुत बड़ी सेना मंगवाई गई। इस विद्रोह को दबाने के लिए अंग्रेजों ने कई कानून बनाए। पहला, मार्शल लॉ लागू कर दिया। फौजी अफसरों और आम अंग्रेजों को भी ऐसे हिंदुस्तानियों पर मुकदमा चलाने और उनको सजा देने का अधिकार दे दिया गया जिन पर विद्रोह में शामिल होने का सिर्फ शक था। विद्रोह की केवल एक ही सजा उन्होंने रख दी और वो थी सजाए मौत। नेक्स्ट, नए कानून के तहत विद्रोही सैनिकों को पकड़कर तोप से उड़ा दिया जाता था। तो इस तरह के काम अंग्रेजी सरकार ने किए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का दमन करने के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद औपनिवेशिक शहरों के भवनों का स्वरूप किस प्रकार बदल दिया गया? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेजों ने अपना घर स्थानीय देसी लोगों के घरों से अलग एक नई बस्ती का निर्माण कर उसमें बनाए, जिसे सिविल लाइंस कहा गया। इस बस्ती में सिर्फ अंग्रेजों को ही रहने का अधिकार था। पुराने कस्बों के पास के चारागाह और खेतों को साफ कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान ब्रिटिश सरकार ने अवध के तालुकदारों की सत्ता किस प्रकार छीनी? इसका आंसर देख लेते हैं, एक मिनट। अवध अधिग्रहण के बाद अठारह सौ सत्तावन में तालुकदारों को भी अपना सब कुछ छोड़ने पर मजबूर कर दिया गया। अवध के समस्त गांव में तालुकदारों की जागीर और किले बिखरे हुए थे। ये लोग पीढ़ियों से अपने क्षेत्र में जमीन और सत्ता पर नियंत्रण रखते थे। अंग्रेजों के आने के पहले तालुकदारों के पास हथियारबंद सिपाही होते थे, अपने किले होते थे। अंग्रेज इन तालुकदारों की सत्ता को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे, इसलिए उन्होंने अधिग्रहण के तुरंत बाद तालुकदारों की सेनाएं भंग कर दी और उनके किलों को ध्वस्त कर दिया। ब्रिटिश भू राजस्व प्रणाली ने तालुकदारों की हैसियत और सत्ता को नुकसान पहुंचाया। अधिग्रहण के बाद एक मुश्त बंदोबस्त के नाम से ब्रिटिश भू राजस्व व्यवस्था लागू कर दी गई। यह बंदोबस्त इस मान्यता पर आधारित था कि तालुकदार बिचौलिए थे जिनके पास जमीन का मालिकाना हक नहीं था। एक मुश्त बंदोबस्त लागू होने के बाद तालुकदार को उनकी जमीनों से बेदखल कर दिया गया। दोस्तों, एक क्वेश्चन होगा इसके लिए आपका, सहायक संधि के तहत क्या शर्तें रखी गई थी? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली द्वारा सत्रह सौ अट्ठानवे में तैयार की गई एक व्यवस्था थी। सहायक संधि के तहत जो शर्तें रखी गई वो हैं, अंग्रेजों ने अपने सहयोगी की बाहरी और आंतरिक चुनौतियों से रक्षा, मतलब अंग्रेज अपने सहयोगियों की रक्षा करेंगे आंतरिक और बाहरी चुनौतियों से। सहयोगी पक्ष के भू क्षेत्र में एक ब्रिटिश सैनिक टुकड़ी की तैयार तैनात रहेगी। सहयोगी पक्ष को इस टुकड़ी के रखरखाव की व्यवस्था करनी होगी। सहयोगी पक्ष ना तो किसी और शासक के साथ संधि कर सकेगा और ना ही अंग्रेजों की अनुमति के बिना किसी युद्ध में ही हिस्सा लेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवध पर अधिकार करने में अंग्रेजों की दिलचस्पी का प्रमुख कारण क्या था? तो सबसे पहले क्षेत्रीय विस्तार की जो प्रक्रिया बंगाल की जीत के साथ हुई थी, ये कारण था। दूसरा, वह 1856 में अवध के अधिग्रहण के साथ मुकम्मल होने वाली थी। अवध की जमीन नील और कपास की खेती के लिए उत्तम थी। इस इलाके को वे उत्तर भारत के एक बड़े व्यापार क्षेत्र के रूप में विकसित करना चाहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भड़काने में अफवाहों की महत्वपूर्ण भूमिका थी, या फिर क्या अफवाह महत्वपूर्ण हो सकती है, तर्क दीजिए। तो बहुत सारी अफवाहें थी। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में अफवाहों की महत्वपूर्ण भूमिका रही, क्योंकि जब विद्रोही सिपाही दिल्ली से मेरठ पहुंचे तो उन्होंने बहादुर शाह को बताया कि उनको दी जाने वाली बंदूरों, बंदूक की कारतूस पर गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई है, जिसके कारण उनका धर्म खतरे में आ रहा है। अंग्रेज अधिकारियों ने सिपाहियों को ये संभाने, समझाने का प्रयत्न किया कि ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ये अफवाहें बहुत तेज़ी से फैल चुकी थीं। इसके अतिरिक्त एक अफवाह यह थी कि अंग्रेजों ने बाजारों में बेचे जाने वाले आटे में सुअर तथा गाय की हड्डियों को पीसकर मिलवा दिया है। इन अफवाहों से लोगों में डर और रोष उत्पन्न हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कला, साहित्य और चित्रों ने अठारह सौ सत्तावन की स्मृति को जीवित रखने में योगदान दिया। कथन को भारतीय राष्ट्रवाद के संदर्भ में न्याय संगत ठहराइए। इसमें लिखेंगे दोस्तों, कलाकारों और साहित्यकारों ने विदेशी ने, विद्रोही नेताओं, नेताओं को ऐसे नायकों के रूप में पेश किया जो देश के गौरव को बनाए रखने के लिए अपनी जान तक न्यौछावर करने के लिए तैयार थे। इन्होंने दमनकारी साम्राज्यवादी शासन के खिलाफ पूरी कौम को जागृत करते हुए अत्याचार और अन्याय के खिलाफ क्रांति की। साहित्यकारों ने इनके गौरव गान में कविताएं लिखीं। एक हाथ में घोड़े की रास और दूसरे हाथ में तलवार थामे रानी लक्ष्मीबाई के बारे में सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता बच्चे बच्चे के मानस में समा जाती है, जिसके बोल कुछ इस प्रकार थे, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। दूसरी तरफ ब्रिटेन में छप रहे चित्रों में वहाँ की जनता विद्रोहियों को भयानक बर्बरता की शक्ल दे रही थी और आम जनता के दिलो दिमाग में इस स्थिति के लिए इन स्वतंत्रता सेनानियों को जिम्मेदार ठहरा रहे थे। भारत में राष्ट्रवादी चित्रों का सर्जन हो रहा है जो हमारी राष्ट्रवादी कल्पना को निर्धारित करने में मदद कर रहे हैं। तो दोस्तों, इस चैप्टर पर जिसका नाम है विद्रोह और राज, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने अपनी इस वीडियो में समाहित किए हैं।
आशा करती हूँ आपको सभी क्वेश्चंस और उसके आंसर अच्छे से समझ आ गए होंगे। इसी के साथ दोस्तों, आप अपने एग्ज़ाम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स अचीव करें, स्वस्थ रहें और examachievement को सब्सक्राइब भी कर लें, जिससे कि इस तरह की दूसरी वीडियोस भी आप देख सकें।